रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम ने आईपीएल 2022 के लिए खतरनाक प्लेइंग इलेवन घोषित कर दी है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिरकार ऑक्शन में कौन कौन से खिलाड़ियों को इस टीम के साथ जोड़ा गया है। साथ ही कप्तान फाफ डुप्लेसिस ने घोषित की आरसीबी की प्लेइंग इलेवन कौन कौन से बड़े बदलाव अपनी टीम में किए हैं। फाफ डुप्लेसिस ने किन धाकड़ खिलाड़ियों के साथ उतरने वाली है ये टीम मैदान पर। तो दोस्तों, पूरे विस्तार से हम जानेंगे कि आखिरकार क्या होने वाली है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों, आरसीबी की तमाम जानकारी जानने के लिए बने रहे इस वीडियो के अंत तक। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा ले। और अगर आप भी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दे। हमने इस वीडियो का लाइक टारगेट रखा है मात्र सौ लाइक। तो उम्मीद है दोस्तों आप जल्द इस लाइक टारगेट को पूरा करेंगे। तो दोस्तों, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम अब तक फाइनल का खिताब नहीं जीत पाई है। आरसीबी की टीम ने तीन बार फाइनल का खिताब खेल चुकी है, लेकिन इसे जीत हासिल नहीं कर पाई है। वहीं पर इस टीम की कप्तानी भी विराट कोहली ने अब छोड़ दी है। ऐसे में हमें रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम की कप्तानी करते हुए दिखने वाले हैं फाफ डुप्लेसिस। वहीं पर अब तक के इतिहास में बेंगलुरु की टीम ने एक भी टाइटल अपने नाम पर नहीं कर पाई है, लेकिन बेंगलुरु की टीम का परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार देखने को मिला है पिछले दो तीन साल से आईपीएल के इस मैच में, लेकिन फाइनल का खिताब अब तक यह टीम नहीं हासिल कर पाई है। लेकिन अब उम्मीद करेंगे कि इस बार बेंगलुरु की टीम शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाएगी और फाइनल की जीत को भी अपने नाम पर करेगी। वहीं दोस्तों, इस बार रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम की गेंदबाजी भी सबसे खतरनाक मानी जा रही है। वहीं दोस्तों, हम बेंगलुरु की प्लेइंग इलेवन की बात करें जो कि कुछ इस प्रकार से होने वाली है, जिसमें हमें आईपीएल 2022 में आरसीबी की तरफ से ओपनिंग करते हुए दिखने वाले हैं विराट कोहली और फाफ डुप्लेसिस। ये दोनों खिलाड़ी हमें आरसीबी की ओपनिंग पेयर में दिखने वाले हैं। वहीं कप्तानी की ज़िम्मेदारी भी फाफ डुप्लेसिस के हाथों में होने वाली है। इन दोनों खिलाड़ियों पर काफ़ी बड़ी ज़िम्मेदारी रहने वाली है और उम्मीद होगी कि ये दोनों खिलाड़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाएँगे और टीम को फाइनल खिताब तक ले जाएँगे। वहीं पर हमें मिडल ऑर्डर को संभालते हुए दिखेंगे नंबर तीन पर ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल। ग्लेन मैक्सवेल गेंदबाजी के साथ साथ अच्छी बल्लेबाजी भी कर सकते हैं और ये अच्छी बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों करके टिकाएँगे टीम के लिए। वहीं पर हमें नंबर चार पर खेलते हुए दिखेंगे ऑलराउंडर महिपाल लोमरोर। वहीं पर हमें नंबर पाँच पर खेलते हुए दिखेंगे विकेट कीपर दिनेश कार्तिक। दिनेश कार्तिक अच्छी बल्लेबाजी करके टीम के लिए दिखाएँगे। वहीं पर हमें नंबर छः पर खेलते हुए दिखने वाले वानिंदु हसरंगा ये अच्छी गेंदबाजी करके दिखाएँगे RCB की टीम के लिए। वहीं पर हमें नंबर सात पर खेलते हुए दिखेंगे शहबाज अहमद। यह भी एक अच्छे ऑलराउंडर है जो कि टीम के लिए शानदार ऑलराउंडर की भूमिका निभाते हुए दिखेंगे। वहीं पर हमें नंबर आठ पर खेलते हुए दिखने वाले RCB की सबसे खतरनाक खिलाड़ी हर्षद पटेल। ये हर्षद पटेल अच्छी गेंदबाजी करके दिखाएँगे टीम के लिए। वहीं पर हमें नंबर नौ पर खेलते हुए दिखेंगे मोहम्मद सिराज। मोहम्मद सिराज से भी RCB की टीम को एक खतरनाक गेंदबाजी की उम्मीद रहेगी। वहीं पर हमें नंबर दस पर खेलते हुए दिखेंगे करण शर्मा। करण शर्मा भी अच्छी गेंदबाजी करके दिखाएँगे RCB की टीम के लिए। वहीं पर हमें इस टीम की तरफ़ से नंबर ग्यारह पर खेलते हुए दिखेंगे जोश हसलवुड। तो कुछ इस प्रकार से होने वाली है RCB की प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों, इस प्लेइंग इलेवन के बारे में आपकी क्या राय है, हमें अपने विचार कमेंट करके ज़रूर बताएँ। धन्यवाद दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।